MAKERS को Contestants की गरीबी दिखती है उनका background दिखता है उनके दुख दिखते है नहीं दिखता है तो बस उनकी singing इस शो को singing के अलावा सब चीजों से लेना देना है ये कहना है पहले Indian Idle अभिजीत सावंत का अभिजीत सावंत जो इस शो के पहले सीजन के विनर थे उनका गाना मोहबते लुटाऊंगा काफी पॉपुलर भी हुआ था उन्होंने अपने एक रीसेंट इंटिव्यू में इस शो के बारे में खुलकर बात की है क्योंकि पिछले कुछ समय से इंडियन आइडल पर कहीं सारे आरोप लगे हैं कि किस तरह से इस शो के बात में इंट्रिस्ट है कि वो जूते पॉलिश कर पाता है या नहीं या फिर वो गरीब है या नहीं और इसकी कहानी में ट्रैजिडी कितनी है अभीजीत सावन ने तो ये भी कहा आप रीजनल रियालिटी शोज देखिए वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सिंगिंग पर ध्यान देया जाता है मेकर्स को शायद ही पता होगा कि इस कंटिस्टिंट का बैकगराउंड क्या है रीजनल वाले सिर्फ सिंगिंग पर ध्यान देते हैं जबकि यहां हिंदी शोज वाले जो हैं वो सिर्फ इनकी बैकगराउंड की कहानियों को भुनाते हैं साथ ही उन तो मैं लिरिक्स भूल गया था तो उस ताइम मेकर्स ने डिसाइड किया था कि मुझे रखना चाहिए या मुझे जाने देना चाहिए तब मेकर्स ने मुझे रखा था आज की डेट में अगर ऐसा कुछ हो जाता तो शायद इस सीन को बहुत खीचा जाता इस पर ट्रेलर और को प्रमोट किया जाता और एपिसोड आने तक तो इसकी इतनी हाइप बना दी जाती कि ये एक बहुत बड़ा मामला बन जाता ऐसे में अभिजीत सावंत का कहना है कि ओडियंस भी उतनी ही जिम्मिदार है हमारे हिंडी ओडियंस को हर समय मसाला चाहिए होता है इसलिए मेकर इसके उपर भी प्रेशर रहता है मसाला परोसने का अभिजीत सावंत की जहां तक बात करें तो वो पहले इंडियन आइडल थे लेकिन आज भी उन्हें स्ट्रॉगल करना पड़ रहा है उनका कहना है कि आखरी बार धिशुम फिल्म में उन्हें गाना गाने का मौका मिला थ उनके पास कोई भी फिल्म में गाना गाने का ओफर नहीं है वो सिर्फ स्टेज शोज और इवेंट्स करके अपनी कमाई कर रहे हैं और अभी तो कोविट के कारण स्टेज शोज भी नहीं हो रहे हैं जिसकारण रोजी रोटी के लिए काफी परेशानिया उठानी पड़ रह और अभी कोविट के नाम पर सिंगर्स को एक्स्प्लॉइट किया जाता है अभी जीत सावंत ने कहा कि 70 से 80 परसंट तक आपको समझोता ही करना पड़ता है और मेरी हालत देखकर मेरे आसपास वाले कहने लगे हैं कि इस प्रोफेशन को छोड़ दे कोई और बिजनस पवजूद आज इतने साल हो गए हैं फिर भी उन्हें इंडस्ट्री में सॉंग्स के लिए स्ट्रगल करना पड़ रहा है तो ये शोज किस बात का धिनोरा पीटते हैं कि हमारे शोज से निकला हुआ जो कंटेस्टिन है वो आगे जाकर बहुत बड़ा सेलेब्रिटी अल्रेडी जो शो के कंटेस्टिन्स है वो स्टेज पर परफॉर्म करते हैं ऐसे वीडियो पहले से ही वाइरल हुए हैं और साथ ही ये कंटेस्टिन्स दूसरे कई रियालिटी शोज का हिस्सा लेकर इंडियन आइडल के मज़ पर आए हैं तो आप क्या नए टैलेंज को बहुत बड़ा सवाल है